हलो फ्रेंड्स राधे राधे बिल्कम बैक टू माई चैनल मैं हूँ सिम्मी तो फ्रेंड्स सौगय थे आपका हिंदुस्तानी ब्लोग और सिम्मी की रशोई में तो फ्रेंड्स आजम बनाएंगे आलू से बना हुआ बहुत ही टेश्टी पीजा जो खाने में बहुत ज़्यादा यमी होता है तो मैं बनाना सुरू करते हूँ तो मैंने लिये यहाँ पर कच्चे आलू जिनकी छिलके मैंने उतार कर अच्छे से साफ कर लिये हैं दो चम्मच हारा रोड़ पाउडर एक चम्मच बटर दो चम्मच पीजा सॉस दो मीडियम साइस के प्याज एक चम्मच चिली फ्लैक्स नमस्वादन साथ पनीर और एक सिम्ला मिर्ज मैंने यहाँ पर लिया है मुजरेला चीज आरे गये नो पिज़ा सीजनिंग तो हमने लिया यहाँ पर बाउल और हम अपने आलूओं को करेंगे कद्दूकस अगर आप एक बार इनास्ता बना देंगे न तो बच्चे लोग आपसे बार बार जित करके बनवाएंगी इतना टेश्टी बन करें तयार होता है तो फ्रेस आलू हमारी कद्दूकस हो चुकी है उसमें डालेंगे हैं एक गलास पानी अब उनी से चन्नी में चान कर रख देंगे थोड़ा सा एक गलास पानी और डाल कर अंधू लेंगे इस तरह से और इसे हम साइड में रख देंगे और जो मैनी सबजियां ले थी उसे मैनी क्यूप्स में कट कर लिए हैं प्याज सिम्बला मिर्च पनीर और मैंने चीज को कर लिया है कद्दूकस तो जो मैंने कद्दूकस करके आलू रख का हुआ था उसे हम बावल में ट्रांसफर कर देंगे इसमें डालेंगे हम आरा रोट आप आरा रोट की जगा चावल काटा भी डाल सकते हैं तो इसे अच्छे से मिक्स करके हम एक गाढ़ा बैटार बना कर तयार कर लेंगे हम पानी बिल्कुल यूज नहीं करेंगे तो बैटर हमारा दड़ी हो चुका है अब इसमें डालेंगे हम स्वाधन स्वान नमक तो नमक वच्छी से मिक्स कर लेंगे तो मैंने गैस के पैन को रख दिया है गरम होने के लिए इसमें डालेंगे एक चम्मस रिफाइंड आल और ब्रस की मदद से हम इसे ग्रेस कर देंगे जो मैंने बैटर बनाया हुआ था उसे हम पैन में डाल देंगे चम्मस की सहायता से हम चारो तरफ इसे पैला देंगे और हम किनारे किनारे इस तरह से सिट कर देंगे यह कीन मानिया पितना टेश्टी पीजा बनेगा कि आपका बार बार बनाने का मन करेगा बहुत ज्यादा टेश्टी बनकर तयार होता है तो मैं चम्मस की सहायता से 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 इस तरह से और हम तीन से चार मिट के लिए इसे लो फ्लेम पर ढग कर छोड़ देंगे तो मैं इसे चेक कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंट्स किनारे से हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो उपर से लगाएंगे हम थोड़ा सा बटर किनारे से थोड़ा सा डाल देंगे तो इसे पलट देते हैं इस तरह से तो देखिए फ्रेंट्स इतना अच्छा गोल्डन ब्राउन बनकर तयार हुआ है तो इपर से लगाएंगे हम पीजा सॉस अच्छे से लगा देंगे तो इस पर डालेंगे हम कद्दू कस्किया हुआ चीज जितने चीज डालेंगे उतना ही अच्छा मारा पीजा बनकर तयार होगा क्यूंकि बच्छों को चीज बहुत ज्यादा पसंद होते हैं तो अच्छा अच्छा पीज अब इस पर लगाएंगे हम अपने सिम्ला मिर्स आपके पास अगरे सिम्ला मिर्स नहीं है तो आप प्याज ही लगा सकते हैं कौन भी डाल सकते हैं जो सबजी आपको पसंद है आप इस पर डाल सकते हैं तो मैंने सिम्ला मिर्स आप प्याज को लगा दिया है अब हम लगाएंगे अपने पनेश तो इस तरह से हम लगा देंगे तो देखे फ्रंट्स कितना अच्छा लग रहा है भरा भरा हमारा पीजा चीज स्लाइस मेंने यह अपन लिया है उसे हम तोड़कर थोड़ा सा उपर से डालेंगे और थोड़ा सा मुजरेला चीज भी हम घज देंगे क्योंकि चीज बहुत ज्यादा पसंदे बच्छों को तो उपर से डालेंगे हम चिली फ्लेक्स अरिगेनो पीजा पीजा सीज़ी आरिगेनों पीजा सीज़ी मैंने डाल दिया है और मुपर से इसे कवर कर देंगे तो हम इन ये चेक कर लेते हैं तो फ्रेंड्स देखिए पीजा हमारा कितना चीजी बन कर तयार हो चुका है तो हम चाकू की सहते से इसे किनारे से उठा कर देख लेंगे तो फ्रेंड्स एक दम बढ़िया से नीचे से भी बग चुका है तो हम इन ये चॉपिंग बोड पे निकाल लेंगे तो देखिए ना फ्रेंड्स कितना टेश्टी लग रहा हमारा आलू का पिजा तुम इसे आपको कट करके दिखाते हैं बहुत ही तेश्टी पिजा हमारा खुब सारी चीज के साथ बनकर तयार हो गया है तो फ्रेंड्स एक बारी से अपने किचिन में जरूर ट्राई करें अपने बच्चों के साथ इन्जॉय करें तो फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें सेर करें सस्क्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्गुल मत भूलेगा ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे तो मिलते एक नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बवाए टेक केर